राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद के केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान के रेडियो प्रभाग द्वारा प्रस्तुत है ये कार्यक्रम, मित्र की सहायता।
एक जंगल था। उस जंगल में एक ऊँचा पेड़ था। उस पेड़ पर एक कौवा रहता था। कौवा बहुत दयालु था। वो सभी पक्षियों की सहायता करता था। जब दूसरे पक्षी दाना चुगने बाहर जाते थे तो कौवा उनके बच्चों की देखभाल करता था। वो पक्षियों के बच्चों को गीत सुनाता था।
मैं हूँ काला कौआ, मैं हूँ काला कौआ, दूर दूर तक उड़कर जाता, सारी खबरें लेकर आता, कांव कांव कर गाना गाता, सबके मन को खुश कर जाता। मैं हूँ काला कौआ, मैं हूँ काला कौआ।
एक दिन कौवे को भूख लगी। वो खाने की खोज में निकला। उसने उड़ते हुए देखा कि एक शिकारी आ रहा है। शिकारी के कंधे पर जाल रखा हुआ था। वो जंगल की ओर ही आ रहा था। कौवे ने शिकारी को देखकर सोचा,
हम्म, ये शिकारी अवश्य कुछ पक्षियों को पकड़ कर ले जाएगा। शिकारी से पक्षियों की रक्षा करनी चाहिए।
कौवा बहुत अच्छा था। वो पक्षियों का बहुत ध्यान रखता था। उसे बहुत ज़ोर की भूख लगी थी, किंतु फिर भी पक्षियों को बचाने के लिए वो वापस लौट आया। जंगल में पहुँचते ही कौवे ने कांव कांव कर सब पक्षियों को इकट्ठा किया और बोला,
सुनो भाइयों, सुनो, एक शिकारी आएगा, अपना जाल बिछाएगा, तुम्हें पकड़ ले जाएगा, मार मार कर खाएगा। सुनो भाइयों, सुनो।
सब पक्षियों ने सुना। तभी एक मोर कौवे के पास आया और बोला, लेकिन शिकारी हमें पकड़ेगा कैसे? हम तो इतने ऊँचे पेड़ पर बैठे हैं। जब शिकारी पेड़ पर चढ़ेगा तो हम सब आकाश में उड़ जाएँगे।
अरे मोर भाई, उस शिकारी के पास एक जाल है। पहले वो ज़मीन पर चावल के कुछ दाने डालेगा, फिर जाल बिछा देगा। जब कोई पक्षी चावल को खाने जाएगा तो तुरंत जाल में फंस जाएगा। इसीलिए मैं कहता हूँ, भाइयों, तुम उस चावल को देखकर लोभ में मत आना, नहीं तो शिकारी तुम्हें पकड़ लेगा।
सब पक्षियों ने कौवे की बात मान ली। वो जंगल बहुत बड़ा था। कौवा दूसरे पक्षियों को शिकारी की बात बताने के लिए उड़कर चला गया। आगे पहुंचकर कौवे ने दूसरे पक्षियों से भी शिकारी के आने और जाल बिछाने की बात कही।
सुनो भाइयों, सुनो, सुनो भाइयों, सुनो, एक शिकारी आएगा, अपना जाल बिछाएगा, तुम्हें पकड़ ले जाएगा, मार मार कर खाएगा। सुनो भाइयों, सुनो सुनो भाइयों, सुनो।
अब कौवा बहुत थक गया था। उसे भूख भी लग रही थी। वो खाने की खोज में जाने लगा। तभी उसने कुछ कबूतरों को देखा। कौवा उनके पास पहुँचा और बोला,
भाइयों, आप कहाँ से आए हैं? मैंने आपको पहले इस जंगल में कभी नहीं देखा।
कबूतरों का मुखिया उस कौवे के पास आया और उसने कौवे से कहा,
मैं कबूतरों का मुखिया हूँ। हम सब पास के जंगल से आए हैं और दाना चुगने जा रहे हैं।
अच्छा अच्छा लेकिन सुनो भाइयों, सुनो। एक शिकारी आएगा, अपना जाल बिछाएगा, तुम्हें पकड़ ले जाएगा, मार मार कर खाएगा। सुनो भाइयों, सुनो सुनो भाइयों, सुनो।
कौवे भाई, हम उसके जाल में नहीं फंस सकते। हम उसके जाल पर बैठेंगे ही नहीं।
मुखिया जी, वो शिकारी बहुत चालाक है। वो चावल के दाने डालकर जाल लगाएगा। जो पक्षी उसके दाने खाने जाएगा, वो उसके जाल में फंस जाएगा।
कौवे भाई, हम सब तुम्हारी बात समझ गए हैं। तुम हमारी चिंता न करो।
मुखिया कबूतर की बात सुनकर कौवे की चिंता दूर हुई और अब वो खाने की खोज में उड़ गया।
थोड़ी देर में जब वो वापस आया तो उसने देखा जंगल में एक स्थान पर सारे कबूतर जाल में फंसे हुए हैं। कौवा उनके पास पहुँचा और बोला,
अरे, मैं तो तुम सबको बता गया था, फिर भी तुम सब इस जाल में कैसे फंस गए?
एक जगह चावल के दाने बिखरे देखकर हमें लोभ हुआ। हम चावल खाने नीचे उतरे तो इस जाल में फंस गए।
हम्म, ये तो बहुत बुरा हुआ। अच्छा देखो, शिकारी आ ही रहा होगा, लेकिन तुम सब साहस से काम लो। साहस और एकता से बड़ी से बड़ी कठिनाइयाँ दूर हो जाती हैं। तुम सब मिलकर इस जाल को लेकर उड़ सकते हो।
हाँ हाँ कौवे भाई, यही बात तो मैं भी कह रहा हूँ। यदि हम सब पूरी शक्ति से इस जाल को लेकर उड़ें तो अवश्य ही शिकारी के हाथों से बच सकते हैं। और फिर ऊँचे पहाड़ के पास मेरा एक मित्र चूहा रहता है। उसके दांत बहुत तेज हैं। वो कुछ ही देर में जाल काट कर हम सबको मुक्त कर देगा।
तो ठीक है भाइयों, साहस से काम लो। मुखिया जी ने ठीक ही कहा है, तुम सब मिलकर इस जाल को लेकर उड़ सकते हो। तुम पूरी शक्ति लगाओ और जाल लेकर उड़ जाओ।
हाँ ठीक कहते हो कौवे भाई, ठीक कहते हो, ऐसा ही करेंगे।
कबूतरों ने ऐसा ही किया। सब मिलकर उस जाल को लेकर उड़ चले।
कौवा भी उनके पीछे-पीछे उड़ने लगा। थोड़ी देर में वे सब ऊँचे पहाड़ के पास पहुँचे। मुखिया ने धीरे-धीरे सबको ज़मीन पर उतरने के लिए कहा। फिर उसने कौवे से कहा,
कौवे भाई, हमारा जाल तो बहुत बड़ा है।
हम्म,
हम सब तो मित्र चूहे के पास जा नहीं सकते। तुम ही उसे यहाँ बुला लाओ। वो वो वहाँ उधर अपने बिल में होगा।
ठीक है मुखिया कबूतर जी, मैं चूहे भाई को अभी बुला लाता हूँ, अभी बुला लाता हूँ।
कौवा चूहे के बिल की ओर उड़ गया। चूहा अपने बिल के बाहर ही बैठा हुआ था और मज़े से गा रहा था।
चू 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 चू, मैं हूँ छोटा चूहे राम, मैं हूँ छोटा चूहे राम, मेरे दांत बहुत हैं तेज, कट कट करना मेरा काम, मैं हूँ छोटा चूहे राम।
कौवा चूहे के पास पहुँचा और बोला,
चूहे भाई, चूहे भाई, तुम्हारा मित्र कबूतर एक शिकारी के जाल में फंस गया है।
क्या? क्या कहा? मेरा मित्र कबूतर जाल में फंस गया है।
हाँ।
कहाँ है मेरा मित्र? मुझे अभी उसके पास ले चलो।
चूहे भाई, वो देखो, वहाँ सामने वो एक जाल में फंसा हुआ है। उसके साथी कबूतर भी जाल में फंसे हुए हैं।
तो चलो कौवे भाई, उनके पास चलें। मैं अभी उनके जाल को काट देता हूँ।
हाँ हाँ, चलो चलो चलो, आओ।
चलो चलो कौवे भाई, चलो चलो चलो।
चूहा और कौवा जल्दी से उस जाल के पास पहुँचे। मित्र चूहे को देखकर मुखिया कबूतर खुश हो गया और बोला,
चूहे भाई चूहे भाई, जल्दी से इस जाल को काट कर हमें मुक्त करो। शिकारी हमें ढूंढता हुआ यहाँ आ सकता है।
तुम चिंता मत करो मित्र, मैं अभी जाल काट तुम्हें मुक्त कर देता हूँ।
हम्म, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, जल्दी करो, जल्दी जल्दी।
थोड़ी देर में चूहे ने जाल काट दिया। सब कबूतर मुक्त हो गए। मुखिया ने चूहे और कौवे का धन्यवाद किया। फिर सब कबूतर उड़कर अपने जंगल की ओर चल दिए। चूहा अपने बिल में चला गया। कौवा भी अपने पेड़ की ओर उड़ गया। वो आज बहुत खुश था, क्योंकि आज उसने देखा था कि मिलजुल कर काम करने में कितनी शक्ति है। कबूतरों ने मिलजुल कर भारी मुसीबत से अपने को बचा लिया था। वो खुश होकर गाने लगा।
मिलजुल कर जो करते काम, उनके बनते बिगड़े काम। मित्र वही जो सदा मित्र की कठिनाई में आता काम। काम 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 भाई काम।
ये कार्यक्रम राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद के केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान के रेडियो प्रभाग द्वारा निर्मित तथा प्रस्तुत किए गए।